Hello learners, welcome to our channel. I am Bhagyashree. आज का जो हमारा क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूजीसी नेट में पूछा गया क्वेश्चन है। लेटेस्ट एग्ज़ाम जो हुआ था twenty six November two thousand twenty one में, ये उसी को में पूछा गया था। क्वेश्चन है which of the following are logical equivalent. इसमें से हाँ, इस क्वेश्चन में हमें लॉजिकल इक्विवेलेंट बताना है ए, बी और सी में से। मीन्स ये लेफ्ट हैंड साइड है and this one is the right hand side. तो हमें यहाँ पे कंपेयर करना है कि left hand side is equal to the right hand side और नॉट। ठीक है, so let's start to check. Left hand side का हम अगर देखते हैं तो हमें गिवन है negation P implication Q implication R. तो हमें पता है कि इम्प्लीकेशन का रूल क्या होता है कि जो लेफ्ट हैंड साइड होती है उसके आगे नेगेशन लग जाता है और इम्प्लीकेशन डिसजंक्शन यानी और में बदल जाता है। ठीक है, और जो राइट हैंड साइड की वैल्यू होती है वो हमारी सेम आ जाती है। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है, नेगेशन और नग-, नेगेशन और नेगेशन कैंसिल हो गए, पी और इसको हम ओपन कर लेते हैं, नेगेशन क्यू और आर। देखिए यहाँ पे ये एसोसिएटिव लॉ लग जाएगा कि यहाँ पे क्या है, आप इसको टर्म को ऐसे लिखो या ऐसे, क्योंकि हमारी जो बीच में डिसजंक्शन है दोनों तरफ डिसजंक्शन है, तो हम एसोसिएटिव लॉ को लगा सकते हैं कि आप इसे नेगेशन क्यू और पी और आर हम आराम से लिख सकते हैं। हम इसे ऐसे लिखें या ऐसे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर हम इसे ध्यान से देखते हैं, अगर हम इसे ध्यान से देखते हैं तो ये क्या बन गई, क्यू इम्प्लीकेशन पी और आर। तो ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू आई है, इसे सॉल्व करके, इस वाली वैल्यू को सॉल्व करके आई है। तो क्या ये इक्विवेलेंट है राइट हैंड साइड के? Yes, this one is a equivalent. देखिए क्यू इम्प्लीकेशन पी और आर है ना, हमें गिवन है ना, और यही चीज़ हमने प्रूफ कर दी है। तो हमारे पास ये प्रूफ हो गया है कि जो ए है वो तो लॉजिकल इक्विवेलेंट है। ठीक है ना, A is a logical equivalent. अब हम बी को प्रूफ करते हैं, हम देखते हैं कि बी क्या गिवन है हमें। तो ए तो हमारे पास इक्विवेलेंट आ गया है, बी चेक करते हैं। बी में हमारी लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू क्या गिवन है, B P implication Q implication R. ठीक है, तो यहाँ पे हमें गिवन है। तो हम पहले देखिए जो इम्प्लीकेशन है ना, ये कंप्लीट लेफ्ट हैंड साइड ये है, ये कंप्लीट लेफ्ट हैंड साइड है, इसके आगे इम्प्लीकेशन है। तो पहले हम इसको सॉर्ट आउट कर लेते हैं और इसके आगे ही हम नेगेशन लगा देंगे। तो मैं कोई और कलर ले लेती हूँ, नेगेशन पी और क्यू इम्प्लीकेशन आर, ठीक है। अब हम इसे सॉर्ट आउट करना है तो हम ये लेफ्ट हैंड साइड के आगे नगेशन लगा देंगे, पी और क्यू और आर, ठीक है। अब हम इसे सॉर्ट आउट कर लेते हैं, ठीक है। तो नगेशन की पहले मल्टीप्लाई होगी इसके साथ, तो नगेशन नगेशन कैंसिल हो गया तो खाली पी हो जाएगा, है ना, पी आ जाएगा। अब नगेशन की मल्टीप्लाई होगी दिस सिंबल के साथ, तो ये डिसजंक्शन है, कंजक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर नगेशन की मल्टीप्लिकेशन होगी पॉजिटिव क्यू के साथ, ये पॉजिटिव क्यू है तो नेगेटिव क्यू आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हमने लिख दिया और R, right hand side as it is लिख देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे नगेशन भी आ गया और यहाँ पे डिसजंक, अ, कंजक्शन भी आ गया। तो अगर हम इम्प्लीकेशन की बात करते हैं तो इम्प्लीकेशन में हमें डिसजंक्शन की ज़रूरत होती है। जैसे हमने प्रीवियस को सॉर्ट किया था तो हमारे तरफ पास दोनों डिसजंक्शन आया था। अब यहाँ पे क्या है, एक तरफ तो कंजक्शन है और एक तरफ डिसजंक्शन है, तो क्या हम इसको कह सकते हैं कि left hand side is equal to the right hand side? No, हम इसे और सॉर्ट आउट करके देखते हैं। देखो मैं और इसे अच्छे से खोलती हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखो ये नगेशन क्यू, अगर हम इतनी डिजिट लें, नगेशन क्यू और आर है, तो हम इसे ऐसे कह सकते हैं क्यू इम्प्लीकेशन आर, आराम से लिख सकते हैं। लेकिन जो आगे की टर्म है वो तो हमारी एज इट इज़ ही लिखी जाएगी ना, एज इट इज़ लिखी जाएगी। लेकिन हमें आगे की टर्म में क्या चाहिए था, पी इम्प्लीकेशन चाहिए था, यानी नगेशन पी और दिस वन हमें ये चाहिए था, ठीक है ना। तो हमें ये चाहिए था, लेकिन हमारे पास क्या आया, पी कंजक्शन। तो B is not logical equivalent to left hand side is not logical equivalent to the right hand side, तो B is not logical equivalent, ठीक है। अब हम सी की बात करते हैं। बी ए तो हमारा इक्विवेलेंट है, बी नहीं है। अब सी देखते हैं, सी में क्या गिवन है हमें, मैं यहाँ पे राइट कर देती हूँ, P implication Q implication R implication S, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कलर चेंज कर रही हूँ, नगेशन पी और क्यू, मैंने लेफ्ट हैंड साइड ओपन किया, नगेशन ऐसी इट इज रख दिया, और अब मैं राइट हैंड साइड को ओपन कर रही हूँ, नगेशन आर और एस, ठीक है। अब मैं इम्प्लीकेशन ओपन करूँगी। अब जब मैं इम्प्लीकेशन, अब जब मैं इम्प्लीकेशन ओपन करूँगी तो यहाँ पे क्या होएगा, लेफ्ट हैंड साइड के आगे नगेशन लग जाएगा, लाइक that.
ठीक है, अब, अब हमें क्या करना है, ये जो नगेशन है पहले पी के साथ मल्टीप्लाई होएगी तो नगेशन नगेशन कैंसिल हो जाएंगे पी, और फिर ये नगेशन इस सिंबल के साथ जो कि डिसजंक्शन है इसके साथ मल्टीप्लाई होएगा तो कंजक्शन अपोजिट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, डिसजंक्शन, डिसजंक्शन था कंजक्शन में कन्वर्ट हो गया। अब नगेशन पॉजिटिव क्यू के साथ मल्टीप्लाई होएगा, पॉजिटिव था तो नेगेटिव क्यू हो जाएगा, ये सेम आ जाएगा। अब आप बताइए जब कंजक्शन आ जाता है तो क्या हम इस तरह की वैल्यू बना सकते हैं इम्प्लीकेशन की? नहीं बना सकते, ठीक है। तो ये किस तरीके से बन सकता है, ये हमारा आंसर यहाँ पर इस तरीके से आ सकता है आराम से। कि आप ये कह सकते हो कि नगेशन क्यू, इसको आप आगे पीछे लिख सकते हो कि नगेशन क्यू एंड पी, आप ऐसे कह सकते हो, है ना, और नगेशन आर और एस, आप ऐसे कह सकते हो आराम से। अगर आप बात करते हो कि मैं इसे और खोलूं, अगर मान लो मैं इसे और भी खोलती हूँ, तो चलो हम एक काम करते हैं, इसको हम किसी दूसरी शीट पे लेके जाते हैं, ठीक है, फिर हम सॉर्ट आउट करते हैं। यहाँ पे क्या है, पी नगेशन क्यू, चलो मैं दूसरी शीट पे लेकर जाती हूँ, इसे यहीं पे कर लेती हूँ क्योंकि मेरे पास सॉफ्टवेयर ही ऐसा है। पी नगेशन क्यू था और नगेशन आर और सॉरी नगेशन आर और एस था, है ना, ऐसे था ना हमारे पास, यहाँ तो और ही था। हाँ जी, तो अब इसे सॉर्ट आउट करते हैं। अगर हम इसे बुलियन अलजेब्रा में सॉल्व कर देते हैं, ठीक है, पी नगेशन क्यू प्लस में नगेशन आर प्लस में एस, ठीक है, ये प्लस में आएगा, जो डिसजंक्शन होता है प्लस में आता है। तो यहाँ पे ऐसी कोई डिजिट नहीं है जिसे हम कॉमन ले सकें, ठीक है ना। तो ये एज इट इज़ है, तो ये प्रूफ हो गया है कि left hand side is not equal to the logical, uh, right hand side, so C is not also a logical equivalent. So our answer is what? Our answer is A. Okay, got it, समझ में आ गया। So A is a logical equivalent, ठीक है, which of the following A is only logical equivalent to that. Hopefully आपको समझ में आया हो। अगर आपको मेरी वीडियो समझ में आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि मैं मोटिवेट हो जाऊं। थैंक यू सो मच, और मैं और अच्छी वीडियोस लेकर आऊँ। क्या आपको ये तरीका सही लग रहा है कि मैं क्वेश्चन के थ्रू काफ़ी टॉपिक समझा रही हूँ? अगर हाँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you, thanks for watching.